लोग कहते हैं स्वामी जी कोई ऐसी चीज बता दो कि एक ही चीज कर लें सारे रोग कट जाएं। तो आज आपको इसी की बात ही करूंगा। स्वामी जी मुझे ऐसी चीज बताओ कि सर के बाल से लेके पैर के नाखून तक हर चीज जवान हो जाए। ऐसी चीज बताओ हम हमेशा फिट रहें, ना बाल टूटें, ना बाल झड़ें, ना गिरें, ना समय से पहले सफ़ेद हो, ना आंखों की रोशनी घटे, ना सर के रोग हों, ना थकावट रहे, ना वीकनेस रहे, ना चमड़ी के रोग हों, ना स्किन कमज़ोर पड़े, एंटी एजिंग इफेक्ट आए, जल्दी बूढ़े ना हो, शरीर जवान रहे, लीवर अच्छे से काम करे, किडनी का फिल्ट्रेशन बढ़िया काम करे, आंतें सही से काम करे, पैनक्रियाज सही से काम करे, पेट खुलकर साफ हो, पेट का हाजमा बिल्कुल ठीक रहे, रक्त धमनियां अच्छे से रक्त प्रवाहित करें, शरीर में किसी चीज़ की कमी ना आए, शरीर ऊर्जा से, शक्ति से, एनर्जी से भरा रहे। तो एक ही चीज़ बताओ। तो आज एक ही चीज़ बताने जा रहा हूँ, आंवला, इंडियन गूसबेरी। रोज कच्चा आंवला तीन चार पीस चबा कर खा लिया करो सुबह सुबह। जिंदगी में ये सारी चीजें ठीक हो जाएंगी। immunity इतनी ज्यादा आएगी, रोग आपके पास फटकेंगे नहीं, बूढ़े भी हो जाओगे, बाल भी सफेद हो जाएंगे, तो भी एनर्जी की कमी नहीं आएगी। आंखों की रोशनी इतनी तेज होगी कि आप कहोगे स्वामी जी कमाल हो गया, शरीर चुस्त फुर्त। संतरे से 20 गुना ज्यादा vitamin c है, चुस्ती का भंडार है। लोग immunity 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 करते हैं, इम्युनिटी का बाप है ये। इतना जबरदस्त चीज है कि आप सोच नहीं सकते। लेकिन लोग कहते हैं स्वामी जी ये हर रोज तो मिलता नहीं, दो तीन महीने मुश्किल से आता है, उसके बाद बंद हो जाता है। तो दो तीन महीने कच्चा आंवला खाओ, और जब ना आए तो amla powder जो बाजार से मिल जाता है बना बनाया, या आंवला लाके कूट के पीस कर उसको बना लो, सूखे आंवलों को, उसको रोज एक चम्मच रात को पानी में घोल के ढक के रख दो, सुबह उठो उसको फिर से घोलो और पी लो, तो आपका वही काम हो गया। रोज एक चम्मच आंवला पी लो। ये करना शुरू करो, आप कहोगे स्वामी जी कमाल हो गया, सर के बाल से लेके पैर के नाखून तक हर चीज पोषण पा रही है, हर चीज से एनर्जी से भर गया, ताकत से शरीर भर गया। जितने आप च्यवनप्राश खाते हैं, ये है क्या, इनमें सबसे ज्यादा मेन इंग्रेडिएंट आंवला है। आंवला immunity के लिए नंबर वन चीज है। मैंने आपको नंबर वन और एक ही चीज बता दी, सौ फल एक तरफ, एक आंवला एक तरफ।